Hello friends, welcome from dream fantesy and आज हम एक्सप्लेन करेंगे मैच नंबर 66 जो कि होगा Sunrisers Hyderabad versus Gujarat Titans के बीच। एंड होम ग्राउंड होगा हैदराबाद का, राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद। जब भी हैदराबाद की बात होगी तो batting supportive pitch and Travis Head और अभिषेक शर्मा, हेनरिक क्लासन बहुत अच्छे फॉर्म में उस ग्राउंड में उनकी परफॉर्मेंस रही है, जो कि जीएल के लिए बहुत दमदार काम करेंगे हमारे लिए। एंड इस ग्राउंड की बात करें तो टोटल 10 मैच हुए हैं और 10 मैचेस में देखा जाए तो फर्स्ट इनिंग वाले 6 मैच विन करे फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग वाले 4। तो फर्स्ट इनिंग का स्वैग ये है कि आके पहले आओ, बल्लेबाजी करके 200 प्लस टांग दो और फिर सामने वाली टीम को मौका दो चेस करने का, ठीक है। एवरेज स्कोर देखा जाए तो 189 प्लस है, ठीक है, जो कि बहुत हैवी होता है। दो कई मैचेस में लास्ट के जो 4 मैचेस है 200 के आसपास में निकला है, तो ये चीज़ ज़्यादा फेवर करेगी। अगर हेड टू हेड की बात करें दोनों के बीच में, जीटी और हैदराबाद के बीच में, तो जीटी 3 मैच जीती है 4 में से और 1 मैच जीती है हैदराबाद, ठीक है। तो यहाँ से ज़रूर देख दिखता कि हैदराबाद का पल्ला फीका है, लेकिन इस मैच में क्या कि हैदराबाद के लिए करो या मरो का मैच है, तो हैदराबाद इस मैच में जान लगा देगी पूरी तरीके से। तो इस चीज़ में हम लोग को ध्यान देना है कि जो टीम बनेगी वो छः पाँच छः पाँच की लेके चलना है, या मैं तो कह रहा हूँ 7-4 की तक लेके चल सकते हैं। 7 खिलाड़ी हैदराबाद के, क्योंकि हैदराबाद के लिए ये, ये मैच उतना इंपॉर्टेंट है जितना कि जीटी के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो हमारी टीम फेवर करेगी हैदराबाद के लिए। विकेट की बात करें तो 31 मैच 80 टोटल 80 विकेट्स अगर देखे जाएं तो 80 विकेट्स में से 31 विकेट्स लिए हैं स्पिनर्स ने और 49 विकेट्स गए हैं पेसर्स के हक में। तो पेसर्स का डोमिनेशन ज़्यादा फेवर करता है यहाँ पे एज़ कंपेयर टू स्पिनर्स। तो स्पिनर्स भी लेकिन इतना भी दूर नहीं है कि कुछ ज़्यादा दूर हो, लेकिन हाँ थोड़ा सा फेवर करता है इस पेसर्स के लिए ज़्यादा, ठीक है। अगर अपन दोनों की टीम की बीच की बात करें हेड टू हेड में, सो ड्रीम इलेवन के अनुसार 57% चांस है जीटी जीतेगी और 43% चांस है हैदराबाद जीतेगी। लेकिन मुझे ऐसा लगता है हैदराबाद का पड़ला थोड़ा सा ज़्यादा भारी है, ठीक है। बैटिंग की बात करें तो 196 का एवरेज है और बैटिंग सपोर्टिव पिच है और हल्की सी लाइटली रेन के सेकेंड इनिंग में ड्यू का फैक्टर हो सकता है, ठीक है। दोनों के लास्ट के मैच की बात करें तो जीटी का जो लास्ट मैच था वो मीन्स के ड्यू हो वॉश आउट हो गया था पानी की वजह से, ठीक है। अब अपन देखते हैं प्लेयर्स स्टेट्स। अब देखो कंडीशन दो है, कीपर्स में दो बंदे निकलेंगे, हेनरिक क्लासन और मैथ्यू वेड। मैथ्यू वेड को भी ग्रैंड लीग में मिस मत करना, मैं क्लियर कट बोल रहा हूँ, ग्रैंड लीग में मैथ्यू वेड को मिस मत करना, क्योंकि देखिए सबसे पहले शुभमन गिल, साई सुदर्शन, फिर आएगा डेविड मिलर, शाहरुख खान और मैथ्यू वेड। तो डेविड मिलर और मैथ्यू वेड की भी बैटिंग एक्सचेंज हो सकती है अगर बैटिंग कंडीशन जैसी रही तो, ठीक है। तो जीएल में थोड़ा ध्यान रखना, लेकिन हाँ हेड टू हेड में एक तरफ अपन को है क्लासन को लेकर चलना, और हेनरिक क्लासन के लास्ट के 2 मैच सही नहीं थे, लेकिन इस ग्राउंड में 4 मैच प्ले कर 6 मैच प्ले करे और हर मैच में 61 पॉइंट दिए, तो मतलब ये ग्राउंड में खेलना पसंद करते हैं हेनरिक क्लासन, ठीक है।
अब आता है बैटिंग सपोर्टिव काम तो सबसे पहले देखो बैटिंग में बहुत सारे नाम है। अब किस किस पे नज़र मारो तो सबसे पहले ट्रेविस हेड। ट्रेविस हेड का सीधा हिसाब किताब है, फ़र्स्ट बैटिंग पे अपन को पिक करके चलना है और चेस करते टाइम पे आया तो हम लोग पिक करके चलेंगे, बट कैप्टन वाइस कैप्टन लेके नहीं चलेंगे। और फ़र्स्ट इनिंग फ़र्स्ट बैटिंग मिलती है तो हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन लेके चलेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है। लास्ट के तीन के तीन मैचों में ड्रीम टीम में कंसिडर हुए पचास परसेंट कैप्टन है भाई। सोचो अगर इस बंदे को अगर आपने ड्रॉप करके चला और ये बंदा नहीं चला ना तो आप किस लेवल तक का बेनिफिट ले सकते हो, ठीक है। और दस percent vice captain, total साठ परसेंट कैप्टन वाइस कैप्टन हैगा। और इस बंदे के साथ अगर आप कैप्टन के साथ नहीं गए तो मेरे हिसाब से अगर सेकंड इनिंग हो तो आप कैप्टन के साथ मत जाना, ठीक है, ना वाइस कैप्टन, ओके। हाँ, फर्स्ट इनिंग हो तो एक तरफा जाना, अदरवाइज सेकंड इनिंग का मैं बोल रहा हूँ। इस स्टेडियम में खेलना पसंद करते, पाँच मैच प्ले करे हों, पाँच मैच में इकहत्तर पॉइंट दिए हैं उन्होंने हर मैच में, लेकिन ओपोनेंट इनको पसंद नहीं है। एक ही मैच प्ले करा उसमें अट्ठाईस पॉइंट ओपोनेंट के खिलाफ एक मैच में अट्ठाईस पॉइंट ही दिए उन्होंने, ठीक है। फिर आता है साई सुदर्शन, और ये बंदा बहुत अच्छी खोज है जो जीटी की, और रियल में बहुत शानदार परफॉर्मेंस के साथ लास्ट मैच में शतक मारी थी, तिरानवे परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, और देखा जाए तो तीस चालीस परसेंट के आसपास कैप्टन वाइस कैप्टन है। ओपोनेंट के खिलाफ खेलना पसंद है, एक ही मैच प्ले करा, फिफ्टी नाइन पॉइंट दिए उन्होंने, ठीक है। अब देखो दोनों शुभमन गिल और साई सुदर्शन दोनों में से किसी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन लेके मत चलना, पहली बात, ठीक है। और दोनों को एक टीम में लेके मत चलना, कैप्टन वाइस कैप्टन, और दोनों को लेके भी मत चलना। दोनों में से एक कोई बंदा जरूर आउट होगा और वो मेरी नज़र जा रही है शुभमन गिल पे, ठीक है। तो शुभमन गिल के भी चांसेस हैं आउट होने के जल्दी, तो थोड़ा सा लेके चलना और दोनों को एक टीम में मत रखना। छियासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, एक सौ लास्ट मैच में शतक मारी थी, एक सौ इक्यावन पॉइंट दिए थे उन्होंने, ठीक है। ओपोनेंट के खिलाफ खेलना पसंद है, एक ही मैच प्ले करा और छप्पन पॉइंट दिए उन्होंने, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा बचना दोनों को लेने का, ये मैं क्लियर कट बोल रहा हूँ अभी भी, ठीक है। अभिषेक शर्मा, अभिषेक शर्मा का सीन ऐसा है कि वो आते हैं इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे, और इस स्टेडियम में छः मैच प्ले करे हैं उन्होंने, छः में से चौंसठ पॉइंट दिए हर मैच में, और एक मैच प्ले करा है इस ओपोनेंट के खिलाफ, उसमें दिए उनचास पॉइंट। मतलब दोनों तरीके से ये बंदे को पसंद है खेलना, ठीक है। अब आता है डेविड मिलर। डेविड मिलर पचास पॉइंट, सॉरी पचास परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज है इनका, और देखा जाए तो देखो लास्ट के चार के चार मैचेस में ड्रीम टीम में कंसिडर हुए हैं, वो इसलिए क्योंकि इनकी पोजीशन बदल दी गई है, ठीक है। और ओपोनेंट के खिलाफ खेलना पसंद करते, एक ही मैच प्ले करा है, उसमें चौंसठ पॉइंट दिए उन्होंने, ठीक है। तो अगर आप टॉप में से साई सुदर्शन और शुभमन गिल में से किसी को ड्रॉप कर रहे हो तो डेविड मिलर की जगह बढ़ जाएगी, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। अब्दुल समद, अब्दुल समद देखो बहुत नीचे बैठेंगे तो इनका कोई सेंस बनता नहीं है जैसा कि आप जानते हैं। और लास्ट के पाँच मैचेस देखे जाए तो पाँच के पाँच मैचेस बाहर हैं। इस स्टेडियम में तो रिकॉर्ड ख़राब है इनका, देखो छः मैच प्ले करे हैं और हर मैच में तेरह पॉइंट दिए हैं, तो इस हिसाब से ये तो एक तरफा हमारी टीम से बाहर हो जाएंगे, ठीक है। तो इनको नहीं लेके चलना हम लोग को।
बाकी कोई नहीं है ऐसा। फिर आता है हमारा सबसे फेवरेट पार्ट जो कि होता है ऑलराउंडर सेशन का, के एन रेड्डी। तो के एन रेड्डी देखो बहुत अच्छे टच में है, बैटिंग तो करते ही हैं, साथ में बॉलिंग का भी अच्छा फ़ायदा मिलता है इनके लिए, ठीक है। तो लेकिन इस स्टेडियम में देखा जाए तो पाँच मैच प्ले करे, हर मैच में तैंतीस पॉइंट दिए हैं उन्होंने, ठीक है। बानवे परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, पिक करके चलना, बट कैप्टन वाइस कैप्टन, और मैं कहता हूँ कि देखो बैटिंग सही जगह पे आ रही है तो पिक करके चल सकते, बट कैप्टन वाइस कैप्टन से बचे आना, ठीक है, clear cut. Shahrukh Khan 52 percent का सिलेक्शन परसेंटेज है और पूरी भरपूर बैटिंग आ रही है इनकी, और पिछले दो, दो मैच अच्छे थे, पिछला मैच सही नहीं था क्योंकि दोनों मार गए थे। सीएस के खिलाफ साई सुदर्शन शुभमन गिल ने शतक मारी थी, तो इनका काम था हिटिंग करने का, तो हिटिंग करने में चला जाता आदमी, ये चीज़ अपन समझते हैं। इस स्टेडियम में इनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, ओपोनेंट के खिलाफ भी रिकॉर्ड नहीं है, तो इनकी जगह भी बन जाती है, ठीक है। शहबाज अहमद, तो शहबाज अहमद की भी जगह नहीं बनती है क्योंकि हाँ बॉलिंग जरूर इनको मिल रही है, एक आध ओवर विकेट भी ले आते, लेकिन ऐसी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है जिससे ये जगह बना लें, ठीक है। तो यहाँ से ये काम भी बन गया, अपन को बता दी कि राहुल तेवतिया है, तो राहुल तेवतिया को भी नहीं लेके चलना है, ठीक है। फिर आती है हैवी पार्ट जो कि होगा बॉलिंग सेक्शन, और बॉलिंग सेक्शन में सबसे पहला नाम देखता है पैट कमिंस। अब पैट कमिंस की इंपॉर्टेंस इसलिए है क्योंकि देखो अगर ऊपर से कोई डाउन होता है तो बल्ले से काम संभाल देते हैं अपना, ठीक है। तिरासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, चार ओवर पूरे मिलना है, क्वालिटी फास्ट बॉलर हैं और इस स्टेडियम में पाँच मैच प्ले करे हैं और हर मैच में इक्यावन पॉइंट दिए हैं। ओपोनेंट के खिलाफ एक मैच प्ले करा है उसमें इकतालीस पॉइंट दिए, ठीक है। तो मतलब खाली हाथ नहीं गए हैं अभी तक, एक विकेट लेके चले गए और अगर बीस पच्चीस भी मार गए तो काम बन जाता। लेकिन हाँ चार ओवर में अगर आपको लगता है कि जीत रही है हैदराबाद जीतेगी तो इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाएगी, ठीक है। तेरह फिर आता है राशिद खान, तिरासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है और लास्ट मैच में सत्तर पॉइंट भी दिए थे। देखो उस टच में नहीं दिखे अभी, मैं क्लियर कट बोल दूँ, एक ही मैच प्ले करा ओपोनेंट के खिलाफ तिरपन पॉइंट दिए हैं। स्पिनर्स का इतना इंपॉर्टेंस भी नहीं है, लेकिन हाँ राशिद खान को वो पुट करेंगे किसके लिए, ट्रेविस हेड के लिए, हेनरिक क्लासन के लिए, तो वो फॉरेन प्लेयर्स के लिए आउट करने के लिए इन पर नज़र रखेंगे, ठीक है। तो राशिद खान हो सकता अपना काम कर दें, लेकिन हाँ कैप्टन वाइस कैप्टन से बिल्कुल बचना है, कैप्टन वाइस कैप्टन लेके बिल्कुल नहीं चलना है, ठीक है। फिर आता है टी नटराजन, और टी नटराजन भी एक अच्छे फॉर्म से चल रहे हैं और सड़सठ पॉइंट दिए उन्होंने, सिलेक्शन परसेंटेज है, लेकिन हाँ दो मैच खराब है पिछले, लेकिन उससे पहले अच्छा परफॉर्मेंस था इनका। इस स्टेडियम में रिकॉर्ड एकदम शानदार नहीं है इनका, ठीक है। फिर आता है भुवनेश्वर भुवनेश्वर कुमार, इनके अभी जो लास्ट के मैच जा रहा है बहुत शानदार मैच जा रहा है और लास्ट के चारों मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर भी हुए हैं और स्विम अच्छी मिल रही है, ठीक है। देखो तीनों ओवर करा रहा है, बात यह है कि ये पूरे ओवर नहीं करा रहा है, पैट कमिंस अपने पूरे ओवर फेंक रहा है लेकिन जे नहीं फेंक रहा है, तो इनकी थोड़ी सी यही समस्या भुवनेश्वर के साथ, बीके के साथ कि पूरे ओवर नहीं फेंक रहा है, ठीक है। फिर आता है मोहित शर्मा, और मोहित शर्मा के साथ ये सीन ये है कि कंसिस्टेंसी नहीं है। देखिए कल के मैच, पिछले मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर हुए, फिर तीन में बिल्कुल माइनस दो दिए, कहाँ तक बचोगे आप, ठीक है। तो माइनस दो, तो इस तरीके से ये सही नहीं है। लेकिन ओपोनेंट के खिलाफ विकेट करना इनको पसंद है। एक ही मैच प्ले करा ओपोनेंट के खिलाफ और पचासी पॉइंट दिए, मतलब हैदराबाद के खिलाफ खेलना अच्छा लगता वो इसलिए क्योंकि ये कराते हैं बैक एंड स्लो वन, और जो हिटिंग साइड है, ये हिटिंग साइड है हैदराबाद, तो कैच झेलने के चांस ज़्यादा होते हैं कि कैच पकड़े जाने के चांस ज़्यादा बन जाते हैं हैदराबाद के, ठीक है। फिर आता है नूर अहमद। अब देखो नूर अहमद, जयदेव उनादकट, इन दोनों में से इतना कोई खास है नहीं है, क्योंकि एक मैच देखो नूर अहमद का तो एक मैच चलता है, एक मैच में परफॉर्मेंस होती है, फिर एक में नहीं होती है, फिर एक में होती है, फिर एक में नहीं होती है। इस हिसाब से इसमें मैच परफॉर्मेंस होएगी तो इसमें लेके आप चल सकते हैं, ठीक है, नूर अहमद को इसी पर्सपेक्टिव से, बाकी कोई हैवी पर्सपेक्टिव नहीं है परफॉर्मेंस का, ठीक है। अब जयदेव उनादकट, उमेश यादव और इन दोनों में से किसी की जगह नहीं बन रही है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया टीम बनेगी सात चार की, और मुझे लगता है हैदराबाद जीतेगी तो मैं हैदराबाद को ही जिताने के लिए जाऊंगा। सिंगल कीपर के साथ जाऊंगा हेड स्मॉल में और ग्रैंड में दोनों कीपर के साथ जा सकता हूं एक टीम में, ठीक है। और शुभमन गिल और साई सुदर्शन को एक टीम में नहीं रखना है और कैप्टन वाइस कैप्टन भी नहीं रखना है, ठीक है, एक टीम में। इस चीज़ को लेकर चलना है। तो वीडियो अच्छी लगी तो बिल्कुल लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए अपने, क्योंकि बहुत नाइट में वीडियो बनती है ये और आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा नीड है और आपके लिए बहुत सारी वीडियो डिस्क्रिप्शन में डली है, तो देखिए एंड अच्छी लगे तो बिल्कुल फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।